क्या हाल चाल है यार? गुड मॉर्निंग। एक भाई ने वीडियो पे सवाल पूछा हुआ था, फिर फेसबुक मैसेंजर पे भी डाला हुआ था, अर्पित कपूर। तो कपूर साहब, आपके लिए मैंने सोचा रादर देन बड़ा सारा कमेंट करने के यही वीडियो बना लेता हूँ छोटा सा। तो आई थिंक अर्पित भाई प्लान कर रहे हैं मूव करने का न्यू जर्सी से Texas, और उनके पास ऑप्शन है कि क्या वो न्यू जर्सी में ही स्टिक करें या Texas चले जाएं। तो मैंने एक वीडियो बनाया था कि मैंने Texas से न्यू जर्सी क्यों मूव किया, तो उन्होंने मेरे को रीच आउट किया, तो मुझे लगा मैं थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर कर लूँ कि अगर मैं उनकी जगह होता तो क्या करता, और मैंने जो पहले डिसीजन लिया to move back from Texas to New Jersey, what was the rationale behind it. तो अर्पित यार, हुआ क्या है कि मतलब जैसे मैंने दूसरे वीडियो में बताया कि Texas से न्यू जर्सी जब मैं आ रहा था वापस, तो इट वाज यू नो मैंने थोड़ा जल्दी रिएक्ट किया था, uh, क्योंकि मैं रहता था न्यू जर्सी में, आपको पता है कि यहाँ पे सब कुछ इतना ग्रीनरी है, इतना थोड़ा पीसफुल है, क्वाइट है यहाँ पे, तो मज़ा आता था। फिर Texas में गया तो सब कुछ यू नो हाँ बड़े बड़े हाईवेज़, और तो वहाँ पे थोड़ी गर्मी ज़्यादा रहती है, तो घास भी वहाँ पे ऐसे येलोइश हो जाती है, तो सुंदरता थोड़ी सी कम लगी मेरे को Texas में। तो ये थोड़े प्रॉस एंड कॉन्स थे। न्यू जर्सी का जो अच्छी चीज़ें थी वो था कि यहाँ पे ग्रीनरी है, यहाँ पे थोड़ा पीसफुल लगता है, यहाँ पे आप सारे सीजन्स को एंजॉय कर सकते हैं, चाहे फिर वो स्नो हो चाहे यू नो गर्मी के दिन हो। और यहाँ पे एक चीज़ और अच्छी है कि सारे स्टेट्स चिपके हुए हैं, ठीक है। तो जैसे न्यूयॉर्क है, पेंसिल्वेनिया है, डेलावेयर है, मैसाचुसेट्स है, कनेक्टिकट है, तो आप मतलब विद इन थ्री फोर आवर्स के ड्राइव में you have you know bunch of places to visit. ये है यहाँ पे। और यहाँ पे ट्रैफिक वगैरह भी इतना ज़्यादा नहीं है, अनलेस आप जर्सी सिटी की तरफ चले जाओ, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे थी। अब यहाँ के कुछ नेगेटिव पॉइंट्स मेरे को जो लगे न्यू जर्सी के वो थे कि यार यहाँ पे एक तो टैक्सेस वगैरह बहुत ज़्यादा हैं, घर नहीं मिलते नए नए, आपको कंस्ट्रक्शन लेना है तो या फिर बहुत महंगे मिलते हैं। तो ये कुछ मेरे को नेगेटिव पॉइंट्स लगे थे। और एक पॉजिटिव पॉइंट इसका यहाँ पे ये भी था कि बिल्कुल न्यूयॉर्क आपके बगल में है, तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ न्यूयॉर्क के हिसाब से काफ़ी हैं। तो बात करते हैं भी Texas की। तो Texas में क्या था यार, Texas के जो अच्छे पॉइंट्स थे वो ये थे कि नंबर वन तो Texas में भी नया कंस्ट्रक्शन बहुत है, तो वहाँ पे आई थिंक वहाँ पे काफ़ी आपको मकान नए मिल जाएंगे। हालांकि पिछले दो तीन साल में बहुत ज़्यादा प्राइसिंग जो है स्पाइक कर गया है, तो वो महंगे हो गए हैं। इनफैक्ट जब मैं Texas में रहता था तो मेरा जो रेंट था टू बेडरूम अपार्टमेंट का, I think that was somewhere around twenty two hundred dollars. और दूसरा वहाँ पे ये है कि जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ आपको काफ़ी मिलेंगी, क्योंकि जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज है सबके हेडक्वार्टर या सब अपने ऑफिस को Texas मूव कर रहे हैं। There are Countless number of companies which are moving from places like California to Texas because of some tax benefits I think that Texas provides them. तो uh, उस लिए काफ़ी सारी वहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, करियर के लिए अच्छे ऑप्शंस हैं। और तीसरी चीज़ ये कि मैंने जो मेरा ऑब्जर्वेशन था छः महीने Texas में रह के, वो ये कि Texas में ना आपको बहुत ज़्यादा ऐसे लोग मिलेंगे जो अभी भी Texas मूव हुए हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स जब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं तो बाकी स्टेट से, इंडिया से लोग मूव करके Texas आ रहे हैं। तो जब नए नए लोग वहाँ पे मूव करते हैं तो हर नए बंदा जब किसी स्टेट में मूव करता है तो उसका होता है कि यार जब थोड़ा एक्सप्लोर किया जाए, घूमा फिरा जाए, फ्रेंड्स बनाए जाएँ, तो उससे फ़ायदा क्या होगा कि आपको फ्रेंड सर्कल आपका बहुत जल्दी बन जाएगा। इनफैक्ट जब मैं Texas में था तो within four to six months हमारा ऑलमोस्ट पंद्रह फैमिलीज़ का सर्कल बन गया था। So every weekend like amazing for us. तो ये कुछ Texas के अच्छे पॉइंट्स थे। स्टेट टैक्स वहाँ पे नहीं है, तो आपको थोड़ा सा कॉम्पनसेशन में भी, या कॉम्पनसेशन नहीं कहूँगा, थोड़ा सा एक्सपेंस में आपको फ़ायदा मिलेगा। अब बात करते हैं जो मेरे को Texas में अच्छा नहीं लगा था। और बाय the way ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, it is subjective, I am not trying to you know say कि भाई ये बुरा है और ये अच्छा है। ऑफ कोर्स हर बंदा अपने हिसाब से हर चीज़ का इवेलुएट करता है कि यहाँ पे क्या सही है क्या गलत है दूसरे कंपैरिजन में, और फिर वो डिसीजन लेता है। तो I am just sharing my experience, it is very subjective to me. तो ऐसा नहीं है कि हर बंदे के लिए ऐसा ही होगा, ये सिर्फ मेरा सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है। तो Texas में जो मेरे को अच्छा नहीं लगा वो चीज़ ये थी कि यार आ, नंबर एक तो आ, क्योंकि खासकर मैं न्यू जर्सी से गया था, Texas में क्या है कि मतलब सब कुछ ऐसा बड़ा बड़ा है, बहुत बड़े बड़े हाईवेज़ हैं, चारों तरफ ट्रैफिक है, और दूसरा ग्रीनरी जो है वो थोड़ा कम है क्योंकि ऑफ कोर्स वहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है थ्रू आउट the year. तो उससे क्या है कि थोड़ा घास भी जो आपको येलोइश टाइप लगेगी। तो हम कहीं घूमने जाते थे और फ़ोटो वोटो खींचते थे तो न्यू जर्सी की फ़ोटो वर्सेस Texas की फ़ोटोज़ में बहुत डिफरेंस आता था। मतलब ऐसा लगता था कि ये आप अमेरिका में हैं, आप न्यू जर्सी में हैं, तो Texas में ऐसा लगता था जैसे आप कहीं गाज़ियाबाद या नोएडा में घूम रहे हैं। तो वो मेरे को अच्छा नहीं लगता था मतलब। और घूमने के जो प्लेसेस हैं वो बहुत लिमिटेड थे, और उसमें क्या था कि मतलब Texas बहुत बड़ा है, तो हमने तो विद इन सिक्स मंथ्स काफ़ी Texas एक्सप्लोर कर लिया था, जो भी मेन मेन वहाँ पे घूमने की जगहें हैं वो हम सब देख चुके थे। तो छः महीने बाद फिर ऐसा हो गया था कि where should we go now other than going to some indoor you know restaurants etcetera, जो बाकी चीज़ें देखने की वहाँ पे ख़त्म से हो गई थी हमारे लिए। तो उसमें और Texas इतना बड़ा है, Texas के बारे में बोलते हैं कि even if you drive for hours like three four hours you will still be in Texas. So once you you know once you are done exploring Texas you will have to fly out to other states ड्राइव करना मुश्किल है दूसरे स्टेट में जाने के। तो ये मेरे को था। उसके बाद क्या था कि यार हर फ्लाईओवर के नीचे जो आपको मिलेगा ऐसे होमलेस लोगों के you know डेरे लगे हुए थे। वो I know उनका अपना मजबूरी है जो भी है, लेकिन मैं बता रहा हूँ ऐसे इंडिविजुअल एक्सपीरियंस के बेस पे कि वो थोड़ा सा देख के ऑकवर्ड सा लगता था वहाँ पे। और दूसरा वहाँ पे you know हर थोड़े दिन में अलर्ट आता था मोबाइल पे कि भाई ये बच्चा यहाँ से गुम हो गया है या किसी ने किडनैप कर लिया एटसेट्रा। तो एम्बर अलर्ट वहाँ पे बहुत फ्रीक्वेंट आते थे। मतलब न्यू जर्सी के कंपैरिजन मैं करूँ तो यहाँ पे कोई महीने दो महीने में एक आता, वहाँ पे तो एक हफ़्ते में एक दो आते ही रहते थे। दूसरा थोड़ा सा मेरे को लगता था कि वहाँ पे you know जैसे क्राइम रेट ज़्यादा है। हालाँकि जब तक मैं वहाँ पे रहा तो मैंने पर्सनली ऐसा कुछ एक्सपीरियंस नहीं किया, एक दो इंसिडेंसेस थे। लेकिन हाँ, जैसे हमें हमारे को ईमेल आती थी जहाँ पे हम अपार्टमेंट में रहते थे वहाँ से उनके स्टाफ से कि शाम के टाइम पे अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो तो make sure you turn on your radio etcetera या म्यूज़िक सिस्टम, जिससे कि बाहर वालों को ये लगे कि आप घर में हो। तो अगर उस तरह की ईमेल वो डाल रहे हैं तो किस कुछ कुछ डेटाबेस या कुछ रेफरेंस के पॉइंट पे डाल रहे होंगे। न्यू जर्सी में तो हमको इस तरह की ईमेल आठ साल रेंट पे रहते हुए कभी नहीं आई, तो वो मेरे को थोड़ा सा ठीक नहीं लगा था। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा था, मतलब मैं रहता था रियाटा अपार्टमेंट्स में और मेरा ऑफिस था डाउनटाउन में, तो अगर वैसे देखें तो हार्डली पंद्रह मिनट का रास्ता बनता, बट मेरे को चालीस मिनट लग जाते थे, कभी एक घंटा लग जाता था क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा रहता था। उस वजह से मैं ट्राई करता था कि मैं घर से ज़्यादा काम करूँ और ऑफिस तभी जाऊँ जब इट्स इट्स मस्ट. तो और क्या था यार, आ, बस यार I think यही सारी चीज़ें थी जिसके बेस पे जो मेरा फ़ैसला था इन सब चीज़ों के बाद भी, वो फ़ैसला मेरा था वहाँ पे स्टिक करने का। और वो फ़ैसला वहाँ पे स्टिक करने का इसलिए था कि एक तरफ चाहे कितनी भी सुंदरता हो, जगह कितनी भी अच्छी हो, जब तक अच्छे दोस्त ना हो आपकी लाइफ में तो मज़ा नहीं आता। और दूसरी तरफ घूमने फिरने की जगहें बेशक कम हैं, खूबसूरती वहाँ पे बेशक कम है, लेकिन जब अच्छे दोस्त साथ में मिल जाते हैं तो वो जगह भी स्वर्ग बन जाती है। तो हमारा सर्कल वहाँ बहुत अच्छा बन गया था, हमारे बहुत अच्छे वहाँ दोस्त बन गए थे, अभी भी दोस्त बने हुए हैं, अभी भी हम Texas आने का प्लान कर रहे हैं आने वाले महीनों में। तो उस हिसाब से हमारा वहाँ पे इतना मन लग गया था, तो हमने डिसाइड किया था कि हम न्यू जर्सी वापस नहीं जाएंगे। लेकिन मेरे कुछ वीज़ास के ट्रांसफ़र शुरू हो चुका था और जिस लेवल मैंने डिसाइड किया कि नहीं यार Texas में स्टिक करते हैं, उस टाइम तक मेरा वीज़ा ट्रांसफ़र हो गया था, तो मेरे को फिर वापस न्यू जर्सी आना ही पड़ा। लेकिन आने के बाद मेरे मैनेजर ने बोला कि if you started liking Texas that much, I'll make sure I get the approval to send you back, and he kept his promise. तो uh, कुछ छः महीने बाद वो मेरे पास वापस अपना अप्रूवल लेके आ गया कि now you can go back to Texas. But then once we were once we were here, We started thinking again and finally we made the decision कि यार न्यू जर्सी में सब कुछ अच्छा है कि हमें अगर घर मिल जाए यहाँ पे तो फिर हमारा लाइफ यहाँ पे सेटल है। हमारे यहाँ पे भी सर्कल, फ्रेंड सर्कल काफ़ी बड़ा और अच्छा है। तो फाइनली हमने ये सोच के डिसाइड किया। तो यार मैं अगर तुम्हारी जगह होता तो मैं पर्सनली ये करता, जैसे आपने बताया कि आप अभी रेंट पे रह रहे हो तो आपका ऐसा कोई बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है नहीं कि आपको यहाँ से घर बेचना पड़ेगा और फिर वहाँ जाना पड़ेगा। तो यार मैं आपकी जगह पे अगर होता तो मैं यही करता कि मैं एक्सप्लोर करता और मैं Texas जाता। और because think of it, it's not it's not a decision which can't be reversed. आप अगर Texas चले गए, आपको अच्छा नहीं लगा, you can certainly come back, right? तो अगर आपको Texas में कोई अच्छा जॉब का अपॉर्चुनिटी मिल रहा है या आपका कॉम्पनसेशन बढ़ रहा है उस तरह से, तो आप को जाना चाहिए। इनफैक्ट जब मैं न्यू जर्सी में था तो जब मैं ऑस्टिन पहली बार गया था Texas में, इसलिए गया था क्योंकि मैंने नया जॉब चेंज किया था और मेरे को काफ़ी अच्छी कंपनी में जॉब मिल रहा था, इसलिए मैं Texas गया था, वरना मैं शायद नहीं जाता। और हाँ, एक चीज़ और कि आप अगर Texas जा रहे हो तो normally unless you are switching the job within the same job, your compensation will either be you know sticking to what you have now और it might decrease, क्योंकि Texas का जो you know वहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग कम माना जाता है। तो जब मैं Texas में मैंने ज्वाइन किया था, वापस मैं न्यूयॉर्क या न्यू जर्सी आया था, तो मेरा कॉम्पनसेशन बढ़ गया था, क्योंकि यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग ज़्यादा है, तो कंपनीज, अच्छी companies at least they do consider it. तो यार ये सारी चीज़ें मैंने ध्यान में रखी थी। तो you know it is very subjective, I don't know how would you evaluate this, but जो भी आप फैसला लो आप ये सोच के ले सकते हो कि it's not a decision which can't be reverse. If you go to Texas, just go there, explore it, start living it. If you like it, good enough, you may settle there. If you don't, it's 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 not that difficult to come back to New Jersey. I mean, New York में अच्छी खासी नौकरी मिल सकती है आजकल तो, खासकर कंपनीज में ये हो गया है कि they they have they are not bothered any more about the location of your work. So आप इस टाइम पे it is very easy to switch locations. तो आ, ये सब यार एक्सपीरियंस शेयरिंग था अर्पित भाई। अगर फिर भी कोई सवाल है तो let me know and I will be happy to collaborate. चलो ठीक है, टेक केयर, बाय बाय।